9 सर्जन निमिते महाकार्णी तैयारी, लेखक, पंडिक श्रीरान शर्मा आचार्य, ओडियो स्टिक्स, उपस्थिक समस्याओ उकेलाई रणी छे, कोई समय हतो जियारे घर-घरमा अंध विश्वासोनी संख्या मोटी हती, भूद प्रेद, जादू मंत्रनी चर्चा दरेक गर चर्चा नो विश्वाई बन्यो हतो, कोई-कोई नी उपर जादू करी दिदो छे, आ चर्चा घरमा कोई ने-कोई ना मोडे थी सामबढ़ मां मढती हती, शंका अने आ शंका नो भै परसपर क्लेश, विद्वेश नो कारण बन्तो हतो, कितलाक धुतर आओ ए आ मुश्केली ने-कोटानो व्योसाई बनावे लिदो हतो, नानी विमारियोने कोई बूद पलितनो काम मानी लेवामा आवतो, अने जेना तेना उपर आरोप लगावी देवामा आवतो, कितैने जादू मंत्रा कर्यो छे, भुणा लोको आ वातो उपर विश्वास पन करी लेता हता, अने राइनो पर्वत तलनो ताड बनी जतू, दरोज परस पर क्लेश, शंका, अंध विश्वास अने विग्रहो उबाथ हता रहता, प्रेत बादा दूर करवा वाड़ा आ बहाने पोतानो सारो एवो धन्दो चलावी लेता हता, जिया शांती पुर्वक रहभू जोईतू हतो, अने बिजू कोई कारण नो हवा थी दुर्भावनो कोई आदार नो हतो, नो तो बनवो जोईतो, तिया आपन नाना मोटा गामो सुधी पन संदे, अविश्वास अने दुर्भावनो वातावरान बनी जतू हतू, अग्नी मा इंधन पडवा थी आगमा वधारो थाय छे, मन मनोरंजन माटे कोई लोग कथा ओने तल माथी ताड बनावी देता हता, अने तेना बहाना हेठण कोई नी पासे थी कशुट ने कशुट ठगी लायता हता, आ विश्वास क्या थी उपज तो हतो, अने अत्यारे ना जाने क्या चाल्यो गयो, ते उपर आस्च्याल्य थाय छ ना समझाणज वातनु वतेसर बनावती हती, समझदारीनो उद्भव थताज बदी जन्जान मटी गई, मानों के गदेडाना माथा उपर क्यारे चिंगडा उग्याज हता नही, आवीज के टलीक ब्रह्मणाओ मनुष्याने पोताना सबंध मा अत्यारे पन थाय छे, शारीर कई फाइदाकारक निकली, अने कई नुक्षानकारक, एक रोगी माटे जे दवा उप्योगी निवडी, ते बीजारोगी ना रोगमा नुक्षानकारक सिद्ध थाई, खोडा खोडा दिवसे डोक्टरों तेमाच दवाउनी अदला बद्री एटला माटे थत्ती रहे छे, आ पराम परा वर्षोती चालती आवे छे, पड़ अत्यार सुधी कुई एक निष्ठे उपर पहुँचवानू संभवी शवकायू नथी, आटला दिवसो पछी हवे एक साच्चो निष्षकर्ष हाथ आव्यो छे, के मननो शरीरना बद्धाज भागो उपर अधिकाल छे, जो मनने नियंत्रिक अने सन्मार्गी बनावी शकाय, तो शरीरनी बद्धी कडो भागो पोद कोतानू काम साची रितीती करवा लागे छे, अने दिमारियोनू मून कपाय जाय छे, तेना विप्रित जो चीन्तननो क्रम बदली नंखाय, उल्टावी नंखाय, खराब विचार उपर छवायलो रहे, तो शरीर मा कुई स्थानिया दुख न होवा छर्ता पण, कल्पना जन्या अनेक अव्यवस्थाओ उभी थाय छे, अने दवाव मां फक्त एज थोड़ी वधारे असर करे छे, जेना उपर उन्डो विश्वास होय, आना थी साबित थाय छे कि बिमारी मूर्तो मननी अंदर अज छे, शरीर मा तो फक्त तेनों आबास ज थाय छे, जो सरण, सोम्य अने सदभावना पून विचार बनीने रहे, तो बिमारी अनों जे प्रकोग थोड़े थोड़े दिवसे जड़वाई रहे छे, तेनों अस्तित वज ना रहे, आ तथ्या जो समय पहलाज जान मा आविगयु होत, तो दरेक पोतानों इलाज जातेच करीलेत, अने ते माटे आम तेम भटकवानी के निराश्थावानी जरुरज न रहेत, आ वात उदासी अने उद्वेगना सबंध मा पण छे, लोको प्रतिकुल परिस्तितियोंने चीनताओ, शंकाओ, अन प्रतिकुलताओनों कारण माने चे, पण ए बुली जाय चे, के ते परिस्तितिमा तेकलाज साधनों मा अनेक लोको प्रसन रहे चे, अने संतोष पूर्वक जीवन पसार करे चे, प्रतिकुलताओ अनुभववामा चीतनी प्रवरुतियोज मुख्य भूमी का निभावे चे परिस्तितियोंने बदलवा माटे भाग दोड करवानी जग्याए, जो मननी तुक्का वगर्नी लिती नितीने सुधारी लेवामा आवी होत, तो दरेक स्तितिने पोताने अनुपुल बनवामा कोई मुश्केली नड़ती नथी, पोतानी गुलने विजावना माथे एतला पने नाकी देवामा आवे छे, जो कुटे वो अभ्यासमा नव भुसी होत, तो सरलता अने सर्जनतानु सुम्य जीवन जीतेलो दरेक व्यक्ति पोतानी वर्तमान करिस्तिती सुधारी लेद, बोल सुधरी जवाती जे प्रती कुर्ता चारे बाजु ए गेराईली जोवा मले जो आ मोटा तत्योंने लोको रदैमा उतारी ले, तो इच्छा आकांशाओने पुरा करवानी दोल धाम न करवी पड़त, फक्त सैयम साधनाथीज मोटा बागनी समस्याओ उकली जात, जो स्वानेंद्रिये उपर काबु राख्यो होत, तो बेन जरूरी अभग्षे तेवो खरक खावाने इच्छा न थात, अने पेटना संतुलिक बनी रहवाने कारणे, पाचन तंत्रमा कोई व्यक्तिक्रम उगो न थात, कामुक्ता मानसीक विकार छे, लोको तेने शारेरीक मांग के आवश्यक माने छे, पन ते साच्चू न थी, जो आ मुख्य सिद्धान्तने स उप्योगी औने महत्व पूण कामों मा लागेला होद, जेना थी सुबिदाओनी उनकज न रहेद, आने जे अयोग्यतानों थोड़े थोड़े दिवसे सामनों करवो पड़े छे, तेना थी कोई पड़, कोईने हैरन परेशन न करद, आक, कान, नाक, इंद्रियों मां थी जने क्रियाशिल केवामा आवे छे, जो तेना प्रयोग पहलाज ए विचार करीलेवामा आवे छे, कि योग्या औने अयोग्यों मां शू अंतर छे, ए शू स्वीकारवा जेवू छे, औने शू स्वीकारवा जेवू नथी, तो मगज़त बारा अवडी दिशा अपनावा, पने तेने परिणामे कोईपन बिन नुक्सन करक प्रयाज करवा माटे कदम आगल वद्ता नहीं, पछी सारामा सारा सुक शांतिकुन जीवनने कुरूप बनावने कोईने जरूर पड़ती नहीं। उपलग्द वस्तुवने सारे लिते प्रयोगमा लावी मनुष्यनी बुद्धी मतानु चीन हचे, जीवन चर्यानी साथे जोडायल, मनने जो सवती सारू साधन मानवामा आवि होई, तो तेना सद उप्योग, दूर उप्योगनु शरूवाती जिद्यान राखवामा आवि हो आर संसार मा एवी एक पण मुष्केली नथी, जेनु बुद्धी मता अपनाव वाधी समाधान न जड़े, अने निराकरनो रस्तो शोधी न शकाए, आर संसार भगवानों सुन्दर भगी जो छे, तेमा दरेक तिशामा दरेक प्रकारनी सुविताओज भरी पड़ी छे, ज जया क्याई प्रतिकूर्ताओ जुवा मले छे, त्या समझवो जोईये के चिंतन मा क्या कोई गर्बड छे, जो ते खोटने सुधी लेवामा आवे, तो ते कारण सहज लिते समझवामा आवी शक्ये छे, जे जीवनना सुख पोण रस्ताने काटावाडो बनावे छे, हवे पचीना दीवसों मा मनुष्य पोताना चिंतन ने साच्चू करवा जयी रहो छे, अने साथो साथ ते बदी समस्या हो थी पीछो छोडवानी तैयारी करी रहो छे, जे आजे हेरन गतेनू वातावरान बनावी रहो छे